क्लास आज हिस्ट्री में paper one and paper second दोनों का ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बता रही हूँ आंसर्स के साथ। ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्पज से। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्रीमिया का युद्ध कब हुआ और इसके क्या कारण थे? तो क्रीमिया का युद्ध 1854 से 1856 तक चला और किन कारणों से ये युद्ध हुआ? तो उसके कारण है, पहला है तुर्की साम्राज्य के अंतर्गत रहने वाली ईसाई प्रजा के संरक्षण को लेकर, यानी कि तुर्की साम्राज्य के अंदर जो ईसाई प्रजा रह रही थी उसके संरक्षण को लेकर फ्रांस और रूस में मतभेद चल रहे थे, तो इसको लेकर ये युद्ध हुआ। दूसरा कारण था तुर्की साम्राज्य के बाल्कन प्रदेश पर रूस की आक्रामक नीति, यानी तुर्की साम्राज्य में जो बाल्कन प्रदेश था जो कि इकोनॉमिक वे से बहुत ही इम्पोर्टेंट एरिया था, उस पर रूस अपनी बढ़त बनाना चाहता था। तो इन दो कारणों से क्रीमिया का वॉर हुआ। सेकंड क्वेश्चन है, क्रीमिया के युद्ध में रूस के किस क्षेत्र पर मित्र राष्ट्रों ने क्षति पहुंचाई? तो इसका आंसर है सेवास्तोपोल। ये सेवास्तोपोल रूस का नौसैनिक अड्डा था। मित्र राष्ट्रों ने इस पर आक्रमण करके इसको बहुत ही ज़्यादा क्षतिग्रस्त कर दिया था, यानी कि बहुत नुकसान पहुंचाया। क्वेश्चन नंबर तीन, इटली के एकीकरण में किन व्यक्तियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो इसका आंसर है मेजिनी, कैवूर, गैरीबाल्डी। इन तीन व्यक्तियों ने इटली के एकीकरण में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसमें से मेजिनी और कैवूर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, मेजिनी ने किस संस्था की स्थापना की? तो 1831 में यंग इटली की स्थापना की मेजिनी ने। क्वेश्चन नंबर फाइव, इटली के एकीकरण के बाद इटली का राजा किसे बनाया गया? इसका आंसर है विक्टर इमैनुअल को, जो कि उस समय सार्डिनिया का शासक था। Question number six, Kaiser William second कहाँ का शासक था? इसका आंसर है जर्मनी का, यानी कि केसर विलियम सेकंड जर्मनी का शासक था। क्वेश्चन नंबर सेवन, कर्जन की विदेश नीति का मुख्य उद्देश्य क्या था? इसका आंसर है कर्जन की विदेश नीति के दो मुख्य उद्देश्य थे। पहला था फारस की खाड़ी पर ब्रिटिश अधिकार बनाए रखना, यानी कि कोई अन्य शक्ति फारस की खाड़ी पर अपना अधिकार ना जमा सके। दूसरा था तिब्बत के साथ व्यापार संबंध बनाना।
क्वेश्चन नंबर एट, कर्जन ने किस एडमिरल के अधीन फारस में अपना युद्धपोत यानी कि अंग्रेजी क्रूजर भेजा और क्यों? इसका आंसर होगा एडमिरल डगलस को उसने फारस में भेजा और क्यों भेजा? क्योंकि फारस में फ्रांसीसियों को जो रियायतें दी जा रही थी उन्हें वापस ले लिया जाए, इसलिए एडमिरल डगलस को कर्जन ने फारस में भेजा। Question number nine, Curzon Kitchener विवाद किस कारण हुआ? इसका आंसर है सैनिक प्रशासन के दोहरे नियंत्रण को लेकर कर्जन किचनर में विवाद हुआ। किचनर उस समय भारत का मुख्य सेनापति था। किचनर चाहता था कि जो सैनिक प्रशासन में दोहरी व्यवस्था है उसे समाप्त कर दिया जाए, लेकिन कर्जन इसके पक्ष में नहीं था। इसी बात को लेकर दोनों में विवाद हुआ और इसी विवाद के कारण कर्जन ने अपना त्याग पत्र भी दे दिया था। अगला क्वेश्चन, किस गवर्नर जनरल ने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की? इसका आंसर है Lord Minto second. Question number ग्यारह, जब मिंटो भारत का गवर्नर बना उस समय किसे भारत सचिव नियुक्त किया गया? इसका आंसर है मार्ले। मार्ले को भारत सचिव नियुक्त किया गया था। लास्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ? इसका आंसर है 1906 में। 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग का गठन हुआ और जिसने इसका गठन किया वो थे ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खां। आगा खां इस मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष बनाए गए थे। तो ये थे आज के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि बहुत इम्पोर्टेंट हैं, इन्हें सुनिए और याद कीजिए।